भाई के चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी दबाएं और लाइक वीडियो को भी कर दें। बने रहें, जुड़े रहें।
Hey friends welcome you on Siddharth live और यहाँ पर एक CCMT की तरफ से बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट आई है। आप देख सकते हो आज ही अपडेट आई है। तो मैंने सोचा आप लोगों को बता दिया जाए। यहाँ पर बहुत साफ साफ CCMT ने एक नोटिस निकाला है जिसमें उसने लिखा है कि पहली लाइन ये वाला पढ़िए आप, candidate may note that there would be an addition of participating institute and few additional program in existing institute. मतलब स्पेशल राउंड में कुछ और नए कॉलेजेस ऐड हो सकते हैं। पहली चीज, नए कॉलेजेस ऐड हो सकते हैं। दूसरी चीज लिखी है कि कुछ नई ब्रांचेस ऐड हो सकती हैं पुराने ही कॉलेजेस में, जैसे कुछ एनआईटीज हैं उनमें कुछ ब्रांचेस को बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। और उसकी जो मैपिंग है, adding additional mapping of the GATE and qualifying degree, तो हो सकता है कुछ चेंजेस कर दें, कुछ स्पेशल फायदे दे दें और कुछ ब्रांचेस को, जैसे एक्सी हो गया, एनवायरमेंट हो गया, तो नई ब्रांचेस एड ऑन हुई थी। इसके साथ साथ उन्होंने लिखा है the candidate and withdraw their allotment till end of special round one, मतलब राउंड वन के रिजल्ट तक वो अपने आप का एडमिशन विड्रॉ कर सकते हैं, उसके बाद नहीं कर पाएंगे। तो ये पूरा एक यहाँ पर पूरा नोटिस बना के इन्होंने दिया है। अब देखिए आपको क्या करना है, आपको बहुत ही खासकर ध्यान रखना है कौन कौन से इंस्टीट्यूट ऐड होने वाले हैं। जैसे कि मैं बता दूं, पिछले साल N I T T R Chandigarh add हुआ था, तो इस बार तो पहले से ही एड ऑन है, तो देख सकते हैं और कौन कौन से हो रहे हैं। और अगर कोई भी होते हैं तो आपको क्या करना है, हमने कट ऑफ वीडियोस बनाए हुए हैं, आप कट ऑफ वीडियो को देख पा रहे होंगे, साइड में आपको दिख रहा होगा थंबनेल, तो आप देख सकते हो उस थंबनेल को। उस तरीके से हमने हर ब्रांचेस के कट ऑफ वीडियो बनाए हैं, उसको चेकआउट कर लो। चीज क्या है, जो ये नोटिस है इसको मैं अपने Telegram पर और अपने जो FB GROUP है उस पर दोनों पर डाल दे रहा हूं, तो वहां से ही एक्सेस कर लो। अगर आपने को देखना है स्पेशल राउंड थ्री में आपको क्या मिला है और आगे आपको डिसीजन लेने में दिक्कत हो रही है, अगर आपको दिक्कत हो रही है कि अब आपके राउंड थ्री के बाद आपकी जो सीट अलॉटमेंट हुई है, अब उसके बाद आपको क्या करना है, तो मैम ने अभी रिसेंट वीडियो बनाया है, तो आप उस वीडियो को जाके देख सकते हो। उसके साथ साथ आप लोग फी फंड का वीडियो देख सकते हो जो मैम ने बनाया है। उसके साथ साथ आप लोग यहाँ पर एफिडेविट का वीडियो देख सकते हो कि स्पेट राउंड में कैसे पार्टिसिपेट करना है। इसके साथ साथ आप लोग क्या कर सकते हो, हमारे चैनल पर प्लेसमेंट स्टेटिस्टिक्स देख सकते हो और हमारे चैनल पर देख सकते हो एमटेक स्टूडेंट लाइफ। बस बने रहो, जुड़े रहो, देखते रहो, अपना प्यार देते रहो। वीडियो को लाइक जरूर कर देना, शेयर जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।